अरस्दीप साहब तूने क्या करडाला मर गई मैं मिट गई मैं ओ जी आ आ जी क्या जरूरत था सर्दार साहब छक्का मारने जाने का टाई करवा दिये मैच आप क्या सोचे थे इकल के पेपर में हेडलाइन होगा लिख्का सिंग इजद गिंग सर्दार है असर्दार नाम बनाने के चक्कर में मैच तो आप करवा दिये अब टाई क्या करवां समजिये तो भारत विदे मुकाबल्रहार गई हर गई हाँ हाँ भारत से जब कि और अराम अराम से दीरे दीरे दोर करकेiałem पर नायद निज स्ट्राइक को अब हुपर पर चिंब रहा है कोई भी बल्लेवाज अच्छा खेला बुरा खेला उससे कोई एक्सपिरियंस था साहव प्रेसर जहनले का वो पावर था देखे थे ना कि कैसे वाइड बॉल को छोड़ दिये थे रवी चंदरनास्विन सहाव अरे आपको रडार में गेंद आता आप मारते कोई दिक्कत नहीं है भाई सारे फिल्डर उपर थे आपका सोच एक दम जायज था लिक्रिकेट पर बॉल है भाई गलती से भी चूके तो लवी डवलू का सिकार होईएगा और उस समय आप भारत को ऐसे कीजिएगा तो कैसे काम चलेगा सरदार सरदार सहब थोरी सी आगे से सोट समझ करके सोट खेलिएगा अगर ऐसा सिच्वेशन आए ठीक है होता है क्रिकेट है दीरे-दीरे ही सिखने को मिलता है वेल आगे चलते हैं कर इस वीडियो में तो दोस्तों कुछ लोगों का कहना है कि महेंद्र सिंग धोनी gustaarna कंट्नी से बेहतर कप्तान रोहिट सर्मा हो गए है क्या यह सही काना है कैसे रोहित सर्मा महेंद्र सिंग धोनी से बेहतर कप्तान हो गए है किसे पर चर्चा करते हैं अगर दोस्तों तो रोहित सर्मा मात्रवी एक वाइट बall किरिकेट ट्रॉफि जीते हैं टी- powerless ट्रोफियों का अमबार लगा हुआ है महेंच सिंग धोनी के पास लेकिन फिर भी आप रोहिद सर्मा को क्यूं कह रहे हैं कि महेंच सिंग धोनी से बहतर कप्तान है जो इनका intent है खेलने का नो डाउट रोहिद सर्मा एजे कैप्टन एजे लीडर एजे पलेयर बहुत अच्छे हैं लेकिन धोनी से अगर तुलना कर रहे हैं अभी रोहिद सर्मा का तो यह नजायज बात है कहीं से अभी धोनी के आसपास भी नहीं है हाँ बहुत लोगों का यह भी काना है कि सायद WTC चंपियंस दोजार पचीस अगर रोहिद सर्मा जीत जाते हैं तो महिद सिंग धोनी से आगे निकल जाएंगे कभी नहीं आगे निकलेंगे और इस बातों पर एक वीडियो में देख रहा था उसके नीचे कोमें नाइवी टीम मिली थी तब महिद सिंग धोनी अच्छे कर रहे थे तो मैं एक कहना चाहता हूं रोहिद सर्मा के फैंस को मैं रोहिद सर्मा का खुद बहुत बढ़ा परसंसा को एसमें कोई डाउट नहीं है बहुत अच्छे कैप्टन है हमारे भारत के टी ट्वेंटी वर् महेंद सिंग धोनी का किया घरा है अ महेंद धोनी का बना खुद गया होगा केरियर है रोहिद सर्मा को ज 있는 कर मेंस अ तो आज तक किसी भी पलियर को कोई भी पलियर नहीं दिया है अगर आप लोग आज से दस सल पान सल पहले से अगर आप मुकाबला देखना शुरू कर दिये हैं तो आप जान लीजिए जब 2010-2014 का जब दौर चलता था उस समय कोई टीम में रहे या ना रहे रोहित सर्मा चरू महेंत सिंग धोनी को लेकिन फिर भी महेंत सिंग धोनी ओजोहरी है जो काते थे कि इस बंदा में ताकत है कि इसको अगर मौका मिले तो भारत का नाम रौसन करेगा और वही हुआ, 2013 में जब ओपनिंग करवाया गया रोहिद सर्मा और सिखर धवन से, उस दिन से रोहिद सर्मा का किस्मत ही बदल गया, रोहिद सर्मा खेल तो रहे है क्रिकेट 2007 से, लेकिन 2013 के बाद से उनका नेम फेम लोग जानने लगे, और इस पर पूरा का पूरा असमीं को बनाया है, रोहिद सर्मा को बनाया है, मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि इन लोगों में टैलेंट नहीं है, टैलेंट होने के बावजूद भी आज कल गली मुहले में परे रहते हैं, किरिकेटर, लेकिन इंडियन टीम तक नहीं जा पाते हैं, लेकिन महें सिंग धोनी बोले ना कि उसको वो परक थी पलेयर का कि जिस पर वो हाथ रखते थे वो उनको सोना बना करके इंडियन टीम में खेलाते थे हां तो महेंद सिंग धोनी अभी ट्रोफी में भी बहुत आगे हैं और बहुत सारा चीज में ही आगे हैं रोहिद सर्मा अच्छे कप्तान है बहु नीचे है रोहिद सर्मा रोहिद सर्मा काभी क़्या सल कपिता यह हुए हुआ है 2022 से तो कफटानी कर रहें अभी 2024 चल रहा है महेंदर सिंग्हद का 2007 में कप्तानी में थी और 2016 तक कफ्तानी किया है महिंदर सिंग्दोनी तो उनके मुकाबले क्या कोई भी कुछ भी बोल देगा तो थोड़े हो जाएगा नहीं हो पाएगा रोहिद सर्मा टीम को अच्छा लीड कर रहे हैं और रोहिद सर्मा की बात की जिएगा और स्टंप माइक की बात नहों ऐ नहीं सकता है फिर कल के मुकाबले में रोहिद सर्मा ने का दिया कि मेरे तरफ का देख रहे हो तू बोलना टेल मी यू मतलब जब अक्छार पटेल बॉलिंग किये थे और पर बॉल लगा था पैस्टमन को अपील कर रहे तो हमारे तरफ क्यों देख रहे हो तो यह सब रोहि पाइक में बड़ाबर पकड़े जाते हैं वेल आपको वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताइएगा जब तक लिए पेस्ट अपलग धन्यवाद